नमस्कार, राजस्थान विधानसभा चुनाव 2023 जिसमें सभी कर्मचारियों को किसी न किसी रूप में अपनी ड्यूटी देनी होती है और इस दरमियान जो भी कर्मचारी चुनाव कार्य में कार्यरत रहते हैं, उन्हें भारत सरकार के निर्वाचन आयोग द्वारा, निर्वाचन विभाग की ओर से मानदेय या भत्ता देय होता है। आज हम समझेंगे कि राजस्थान विधानसभा चुनाव 2023 में निर्वाचन विभाग की ओर से निर्वाचन में लगे हुए कर्मचारियों को दैनिक भत्ता और अन्य भत्ते इस बार कितने रुपए एक कर्मचारी को दिए जाएँगे, यानी कि किस कर्मचारी को कितने रुपए दिए जाने का प्रावधान किया गया है इस बार के विधानसभा चुनाव में। सबसे पहले चुनाव में जो कर्मचारियों की ड्यूटी है वो अलग-अलग पद के लिए अलग-अलग होती है। अगर हम मतदान दल की बात करें तो ऐसी स्थिति में मुख्यतः चार कर्मचारी होंगे। उन चार कर्मचारियों में पीआरओ, पीठासीन अधिकारी जो होगा, उसके बाद में तीन पीओ होंगे जो पोलिंग ऑफिसर होंगे यानी मतदान अधिकारी होंगे। इसके अलावा चतुर्थ श्रेणी कर्मचारी भी होंगे, पुलिस के कर्मचारी भी होंगे। इन्हें मुख्य रूप से देखा जाए तो एक मतदान दल को तीन मुख्य प्रशिक्षण दिए जाते हैं और इसके साथ साथ एक दिन और जब मतदान दिन होता है उस दिन उन्हें वहां पर उपस्थिति देनी होती है और मुख्यतः चार दिन का उन्हें किस प्रकार से देय होगा मानदेय। अब जैसे विधानसभा आम चुनाव 2023 हेतु नियुक्त कार्मिकों को दे यात्रा भत्ता और अल्पाहार राशि। अगर हम बात करें पीठासीन अधिकारी की यानी कि पीआरओ की, तो उन्हें दैनिक भत्ता प्रतिदिन के हिसाब से चार सौ रुपये देय होगा, यानी कि चार दिन इनकी ड्यूटी रहती है, तीन प्रशिक्षण में और एक मतदान दिवस की, तो वहां पर उन्हें सोलह सौ रुपये तो ये हो गई। उसके बाद में यात्रा व्यय, यात्रा व्यय मतलब जिस स्थान पर मुख्यालय, जिस स्थान पर कर्मचारी नियुक्त है वहां से लेकर प्रशिक्षण स्थल तक जो दूरी होगी उसी के अनुसार यात्रा का किराया यानी कि एक कर्मचारी को देय होगा। मान लीजिए एक कर्मचारी जिसकी मुख्यालय से जिस स्थान पर प्रशिक्षण स्थल पर प्रशिक्षण हो रहा है वहां से 100 किलोमीटर की दूरी है, तो वो आएगा और जाएगा तो दो सौ रुपये प्रतिदिन के हिसाब से उन्हें आठ सौ रुपये देय होंगे। या मुख्यालय से यानी कि जहां पर उनकी ड्यूटी है वहां से लेकर प्रशिक्षण स्थल तक। उसके बाद में ये अल्पाहार, अल्पाहार केवल मतदान दिवस के दिन यानी कि जो चौथा दिन होगा जिस दिन मतदान होगा उसी दिन देय होगा, ठीक है। और अब मान लीजिए कोई कर्मचारी जो 15 किलोमीटर से कम दायरे में है तो उन्हें यात्रा व्यय देय नहीं होगा। जहां पर आपका प्रशिक्षण हो रहा है वहां से 15 किलोमीटर की कम दूरी पर आप अगर हैं तो वहां पर आपको यात्रा व्यय देय नहीं होगा। यात्रा के जो किराया है वो बिल्कुल भी देय नहीं होगा, नई टैक्सी किराया, ठीक है। तो अगर हम पीठासीन अधिकारी की बात करें तो दैनिक भत्ता सोलह सौ रुपये हो जाएंगे। यात्रा व्यय अगर 100 किलोमीटर की दूरी से आ रहा है तो आठ सौ रुपये हो जाएँगे, सोलह सौ और आठ सौ चौबीस सौ और एक सौ पचास रुपये इसके चौबीस सौ और पच्चीस सौ पचास, पच्चीस सौ पचास और दो सौ चालीस रुपये एक दिन के टैक्सी के होते हैं। दो सौ चालीस गुणा अगर हम चार करेंगे तो ये हो जाएँगे लगभग नौ सौ साठ। तो इस प्रकार से चौंतीस पैंतीस सौ या फिर छत्तीस सौ के आसपास रुपए एक पीठासीन अधिकारी को दिए जाएँगे चार दिन के लिए। इसी प्रकार से मतदान अधिकारी की बात करें तो इनमें केवल पचास रुपए का अंतर आएगा, क्योंकि जो दैनिक भत्ता है वो कम हो जाएगा, वो होके कितना हो जाएगा, तीन सौ पचास रुपए। और चतुर्थ श्रेणी कर्मचारी की बात करें तो प्रशिक्षण और मतदान दिवस पर इन्हें दो सौ पचास रुपए दे होंगे, और जबकि उन सबको चार सौ और साढ़े तीन सौ है। और वास्तविक ये जो है मतदान दिवस के दिन एक सौ पचास रुपये है वो अल्पाहार के, और पंद्रह किलोमीटर से कम दूरी है तो यहाँ पर इन्हें दे नहीं होंगी। पुलिस कार्मिक जो लगाए जाएँगे उन्हें भी प्रशिक्षण और मतदान दिवस पर तीन सौ पचास रुपये दे होंगे, और इन्हें यात्रा व्यय अगर वो कानून व्यवस्था में लगे हुए हैं तो ऐसी स्थिति में उन्हें यात्रा व्यय दे नहीं होगा। इसी प्रकार से महिला आंगनवाड़ी कार्यकर्ता है, उन्हें दो सौ पचास रुपये मतदान दिवस के दिन ओनली, क्योंकि इनका प्रशिक्षण नहीं होता है, और एक सौ पचास रुपये इसके। और अगर इनको जिला निर्वाचन अधिकारी या रिटर्निंग अधिकारी द्वारा नियुक्त किए जाते हैं तो ही यात्रा व्यय देय होगा, अन्यथा यात्रा व्यय देय नहीं होगा, क्योंकि ये जितना भी व्यय होगा वो निर्वाचन भारत निर्वाचन आयोग की ओर से, यानी कि इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया की ओर से दिया जाएगा। तो इसलिए जो भी इनका व्यय है वो इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया देय होगी, संबंधित राज्य सरकार देय नहीं होता है राज्य सरकार की ओर से। ठीक है, आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।